अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में भी हमने differentials को यूज करते हुए dy over dx और इसी तरह dx over dy को फाइंड आउट करना है। गिवन इक्वेशन है इसमें xy minus log of x is equal to c, where c is a constant। तो यहाँ पर हम लिखते हैं taking differential on both side, दोनों तरफ हम differential अप्लाई करेंगे। लेफ्ट साइड पर भी differential अप्लाई किया और राइट साइड पर भी differential अप्लाई कर लेंगे। यहाँ पर क्योंकि दो टर्म्स हैं और सब्ट्रैक्ट हो रही हैं तो differential इंडिविजुअली दोनों के साथ आ जाएगा, एक्स वाई के साथ भी और लॉग ऑफ एक्स के साथ भी, इज इक्वल टू, क्योंकि कांस्टेंट टर्म है और कांस्टेंट टर्म का differential जीरो होता है तो यहाँ पर हम जीरो लिख लेंगे। अब देखें यहाँ पर दो टर्म मल्टीप्लाई हो रही हैं एक्स और वाई, तो जब हम इसका differential लेंगे तो प्रोडक्ट रूल लगेगा, first function as it is differential of second, इसी तरह second as it is differential of first, minus जिस तरह लॉग एक्स का derivative ऐसे लेते थे हम कि one over domain of log, तो लॉग की डोमेन एक्स है तो यहाँ पर वन ओवर एक्स आ जाएगा। तो differential में भी बिल्कुल सेम हमने वही काम किया, one over domain of log, आगे differential ऑफ जो लॉग की डोमेन है उसका differential लेंगे, तो क्योंकि डोमेन में एक्स है तो डी एक्स आ जाएगा इज इक्वल टू जीरो। अब देखें यहाँ पर हमारे पास दो टर्म्स ऐसी मौजूद हैं जिनमें डी एक्स मौजूद है, एक ये है और एक ये टर्म है और एक टर्म है जिसमें dy है। तो हम इस dy वाली टर्म को इक्वालिटी के उस साइड पर शिफ्ट करते हैं और इन दो टर्म में से हम dx को कॉमन ले लेते हैं। तो ये वाली टर्म जब इक्वालिटी के उस साइड पर जाएगी तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस एक्स dy हो जाएगा। यहाँ पर हम एलसीएम लेते हैं, x एलसीएम आ जाएगा, xy से मल्टीप्लाई होगा तो xy minus one dx is equal to minus x dy। अब यहाँ पर हमने dx over dy और इसी तरह dy over dx find out करना है। तो देखें dx हम एज इट इज लिखेंगे, dy इधर आके डिवाइड हो जाएगा, इसी तरह माइनस एक्स उधर एज इट इज रहेगा, ये वाली टर्म जब जाएगी तो उधर जाके रेसिप्रोकेट हो जाएगी, x ऊपर आ जाएगा और xy माइनस वन नीचे, तो dx over dy की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी माइनस एक्स एक्स से मल्टीप्लाई होने के बाद एक्स स्क्वायर ओवर में एक्स वाई माइनस वन, ये d x by d y आया। इसी तरह d y by d x मालूम करने के लिए अगर हम यहाँ से देखें तो डी एक्स उधर जाके डिवाइड हो जाएगा और इसी तरह ये माइनस एक्स इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा minus x y minus one over में एक्स के। तो इस तरह हमने d y by d x भी फाइंड आउट कर लिया। तो इस क्वेश्चन में हमने differential को यूज करते हुए dy over d x और d x over d y दोनों को फाइंड आउट कर लिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।